दोस्तो हमारी इस दुनिया में बहुत से रेर और अद्बुत परजाती के जानवर पाई जाते हैं जिन में से साप भी एक ऐसा ही जीव है जो हमेशा से ही खतरनाक माना जाता रहा है इस धर्ती पर सापों की 3600 परजातिया पाई जाती हैं इन में से केवल 380 परजातिया ही ऐस हैं जो की बहुत जहरीली है कुछ साप ऐसे भी हैं जो बहुत खुबसूरत है जिसकी वज़े से जो भी उन्हें एक बार देख लेता है वो उन्हें देखता ही रह जाता है आज किस वीडियो में मैं आपको साथ ऐसे सापों के बारे में बताऊंगा जो की जहरीली होने के सा साथ बहुत खुबसूरत भी है तो चलिए दोस्तों आज के इंट्रस्टिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं साथवे नंबर पर है ब्लडिड कॉन स्नेक यह बेहद आकरशक दिखने वाला साफ उतरी अमेरिका महाधीप में सबसे ज़्यादा पाया जाता है रहने की बात की जाये तो यह सबसे ज़्यादा पुराने खंडर, बिल्डिंग्स और चोटे जंगलों में रहना पसंद करता है दिखने में यह साफ बिल्कुल गहरे लाल रंग का खुन जैसा होता है जिसकी वज़े से इसका नाम ब्लडिड कॉन स्नेक रखा गया था चटे नंबर पर है अलबीनो बाल पाइथन इस शांधर साफ की स्किन चमकीले पीले और सफेद रंग से मिलकर बनी है जिसकी वज़े से यह साफ और भी खुबसूरत लगने लगता है और साथ में इसकी लाल आखे इसे और भी खास बना देती है यह खतरनाक और शांधर पाइथन वेस्ट एफरीका में पाय जाता है इस साफ को जो भी देखता है वो सब कुछ बूल कर इसे देखता ही रह जाता है पाँचवे नंबर पर है रेड हेडिड क्रेट कुछ एक्सपर्ट थेओरिज की माने जाए तो दुनिया में खुबसूरत चापो की गिंती में पहले नंबर पर इस रेड हेडिड क्रेट का नाम आता है इसके सभी फीचर्ज और एफिशिंसीज को देखकर इसे यह किताब दिया गया है रंग रूप से देखा जाए तो यह साप गहरे नीले रंग के शरीर के साथ लाल मूगा होता है इसकी अधिक्तम लंबाई 7 फीट तक देखी गई है यह जितना खुबसूरत दिखता है उतना ही जहरी लाभी होता है यह खुबसूरत साब थाइलेंड के जंगली इलाकों में ज्यादतर पाया जाता है इसे देखने पर ऐसा लगता है मानु भगवान ने इसे बड़ी फुर्सत से डिजाइन किया है चोथे नमबर पर है ग्रीन ट्री पाइथन यह साब देखने में काफी प्रेमियम और स्पेशल लगता है इसके फीचर्स ऐसे हैं जो खुद बखुद देखने वाले को मंत्रमुग्द कर देते है ग्रीन ट्री पाइथन नाम का यह साब खतरनाक तो है ही साथ में इसकी है चमकदर ग्रेन स्किन हर किशी को अकरशित कर लेती है साइज में यह साब 6 फिट लंबा होता है यह साब दिन के जादे तरस में अराम करना सबसे जादा पसंद करता है तीसरे नमबर पर है ब्लीजर्ड कॉम स्नेक अमेरिका में पाई जाने वाले इस खूबसरत सफेद साब को देखने पर ऐसा लगता है मानो कि यह साब किसी दूसरी दुनिया से हमारी प्रित्वे पर आ गया है इस साब का रंग पूरी तरह से एकदम दूद जैसा सफेद होता है इस साब की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसमें जहर बिलकुल भी नहीं होता जिसकी वज़े से लोग इसे अपने घरों में पालना बेहत पसंद करते है दूसरे नमबर पर है औरियंटल वीप स्नेक यह चमकदार पतला और हरे कलर का साब बेहत जहरीला होता है इसके फीचर्स की बात की जाए तो यह साब काफी पतला होता है और साथ में इसका मूँ इसकी बोड़ी के हिसाब से चोड़ा और थोड़ा बड़ा होता है यह साब सबसे ज़्यादा हरी बरी जगों में रहना पसंद करता है जिसकी वज़े से हरे रंग के पेड़ पोधों में इसे डिटेक्ट करना बेहद मुश्किल हो जाता है और इसी बात का फाइदा उठा कर यह साप अपना शिकार करता है पहले नंबर पर है ब्लू रेशर स्नेक ब्लू रेशर नाम के साप की यह पर जाती साउथ पैन्यून्सुला में पाई जाती है जो आकार में 5-6 फिट तक लंबे होते हैं इस साप की सबसे फेवरिट जगें बारिश वाले जंगल, छोटी जीले और लकडी के घर है जहाँ पर यह सबसे ज़्यादा रहना पसंद करता है यह साप पूरी तरह से डार्क स्काई ब्लू कलर का होता है और इसकी स्किन की चमक हर किसी को अपनी और आकरशित कर लेती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और भी इंटरस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें